नमस्कार किसान भाइयों, gold price in India में आपका स्वागत है। केसीसी कर्ज किसानों की ताज़ा खबरों के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। किसान कर्ज माफी और किसानों से जुड़ी हुई सारी जानकारियां आप तक सबसे पहले पहुंचाई जाती है। किसान भाइयों, इस वीडियो में हम बात करेंगे किसान कर्ज माफी 2023 को लेकर बेहद बड़ी खुशखबरी आ रही है। अगर आप एक किसान हैं तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा। सरकार ने कर्ज माफी का आदेश जारी कर दिया है और किस वेबसाइट पर जाकर आप अपना कर्ज चेक कर सकते हैं वो भी आपको बताएंगे। किसान भाइयों, देश के कई राज्यों में अभी 2023 में चुनाव होने हैं और चुनाव से पहले से तमाम पार्टियां किसानों को अपनी ओर करने के लिए कर्ज माफी का ऐलान कर रही है। तो ऐसे में कई राज्यों के अंदर कर्ज माफी का ऐलान हो चुका है। बेहद बड़ी ब्रेकिंग न्यूज आ रही है। कितने प्रतिशत कर्ज माफ किया जाएगा? दो तरीके से कर्ज माफ किया जा रहा है, सहकारी बैंकों का जिसे हम सोसाइटी बैंक बोलते हैं, और केसीसी कर्ज। केसीसी कर्ज में सरकार ने नब्बे दस का आंकड़ा अपनाया है, जिसमें दस प्रतिशत कर्ज किसानों को देना पड़ेगा और नब्बे प्रतिशत कर्ज और जो बैंक है और सरकार है वो माफ़ करेगी। तो कैसे आपको चेक करना है वो आपको बताएंगे। सबसे पहले आपको विभाग की आधिकारिक वेबसाइट पर जाना होगा। इसके बाद आपके सामने वेबसाइट का होम पेज खुलेगा। कौन सी वेबसाइट है वो भी आपको बताएंगे। वेबसाइट के होम पेज पर आपको सर्च ऑप्शन पर क्लिक करना है। इसके बाद आपके सामने एक नया पेज खुलेगा, फार्मर। इस पेज पर आपको मांगी गई सभी जानकारी जैसे बैंक का नाम, शाखा का नाम, पैक्स का नाम आदि सावधानी पूर्वक दर्ज करनी है। सारी जानकारी भरने के बाद सबमिट बटन पर आपको क्लिक करना है। इसके बाद आपके कंप्यूटर स्क्रीन पर आपके क्षेत्र के अनुसार कर्ज माफी सूची खुल जाएगी। इस लिस्ट में आप अपना नाम आसानी से चेक कर सकते हैं। सरकार ने राज्य के सभी छोटे किसानों को बीस हज़ार रुपये से लेकर के पचास हज़ार रुपये तक की कर्ज माफ़ी योजना में शामिल किया था, लेकिन अब सरकार की तरफ से इन किसानों का ज़्यादा कर्ज माफ़ किया जाएगा। तो किसान भाइयों, दो तरीके से कर्ज माफ़ी की जा रही है। पहला सहकारी बैंकों की, यानी जो आपके जो सोसाइटी बैंक हैं उनमें सरकार ने पूरा कर्ज किसानों का माफ़ कर दिया, लेकिन जो केसीसी कर्ज है जो मूल रूप से किसानों ने लिया हुआ है, यानी किसान भाइयों ज़्यादातर जो किसान हैं उनके पास केसीसी का कर्ज लाखों रुपए में है। अगर नॉर्मल किसान की अभी हम बात करें, कम ज़मीन जिन किसान साथियों के पास है उनके ऊपर भी दो लाख से चार लाख रुपए तक का कर्ज होगा। ऐसे में बहुत सारे ऐसे किसान हैं जिन पर लाख रुपए से लेकर के दस लाख रुपए तक का भी कर्ज होता है। तो सरकार की तरफ से वादा किया गया था कि हम किसानों का कर्ज माफ़ करेंगे, लेकिन मात्र सहकारी बैंकों का ही कर्ज माफ़ कर दिया गया है। यानी जो पचास हज़ार रुपये का कर्ज लिया हुआ था जिस पर आपका ब्याज पहले भी माफ़ था, यानी मान लीजिए किसान भाइयों आपको कोई पचास हज़ार रुपये देता है और कहता है कि आप यह पैसा आराम से लौटा देना, आपको इस पर कोई ब्याज नहीं देना है, तो क्या आपको उस पैसे की कोई चिंता होगी? नहीं होगी। वहीं अगर आपको कोई बंदा कहता है कि एक लाख रुपए ले लो और हर महीने हर छः महीने में आप मुझे इसका ब्याज देना, तो क्या आपको उस पैसे की चिंता नहीं होगी? बिल्कुल होगी। तो यही सिस्टम है किसान भाइयों सहकारी बैंक का और केसीसी बैंक का। तो सरकार को केसीसी का कर्ज माफ़ करना चाहिए किसानों का। राजस्थान में अभी चुनाव है, जबकि अशोक गहलोत सरकार बनने से पहले कहा गया था कि हम कर्ज माफ़ करेंगे। अन्य राज्यों में भी चुनाव है तो किसान भाइयों का जो केसीसी कर्ज है वो माफ़ करना चाहिए। तो आपकी इस पर राय क्या है कमेंट करके ज़रूर बताएं।